इस विडियो में हम समझेंगे सेल्स. जब Robert Hook कोक की एक थिन स्लाइस को एक्जामिन कर रहे थे, तब उन्होंने ये पाया की कोक का इंटरनल स्ट्रक्चर हनीकोम के स्ट्रक्चर से रिजेंबल करता है. Hooks ने ये Observation 1665 में Self-Designed Microscope से किया था. Robert Hook इसे Cell Box कहते थे. Cell शब्द का इस्तमाल स्ट्रक्चर यूनिट्स को मेशर करने के लिए किया गया, जिसे आज भी Biology में यूज किया जाता है. आईए अब जानते हैं Cell के बारे में. Animation में हम देखते हैं कि Onion का एक छोटा टुकडा लिया गया है. अब 4-7 की मदद से Onion की टॉप लेयर को छीलेंगे. इस लेयर को हम Immediately Watch Glass के ऊपर रखेंगे, जिसमें पहले से पानी रखा होगा. Watch Glass में रखा पानी, Onion लेयर को फोल्ड होने और ड्राइ होने से बचाएगा. अब हम एक Glass स्लाइड लेंगे और इस पे पानी की कुछ बूंदे डालेंगे. इसके बाद Onion लेयर के एक छोटे से पीस को इस पे ट्रांस्फर करेंगे. इस चीज का ध्यान रहे की Onion लेयर परफेक्टली फ्लाट हो. अब हम इस Onion लेयर पे साफ्रन सिल्यूशन की कुछ बूंदे डालेंगे. और इसे Cover Slip से प्रटेक्ट करेंगे. ध्यान रहे की जब हम Cover Slip को Onion लेयर पे रखे तो इसमें Air Bubble ना बने. अब हम इस Glass Slide को Compound Microscope से Observe करेंगे. जब हम Microsoft Pay से Slide को Observe करते हैं, तब हम Cell का Structure देखते हैं. इसमें छोटे-छोटे Structure होते हैं, जोकी Onion Structure का Basic Building Units है. इन Structures को Cells कहा जाता है. सिर्फ Onion ही नहीं, बलकि सभी Organism Cell से ही बने होते हैं.